हेलो फ्रेंड्स, देखो आज हम आपको बताने वाले हैं Mata rani का शॉल। तो ये देखो हमने दो कलर की ऊन ली है और एक हमारी येलो और ब्लैक कलर, और हमने दस नंबर सिलाई ली है और हमने सोलह बीस फंदे डाले हैं। तो हम ये चटाई वाला डिज़ाइन डालेंगे इसमें दो कलर का। तो देखो हम इसको चार फंदे ब्लैक के बनाएँगे और चार बनाएँगे हम येलो के। तो ये हमारी पहली ही सिलाई है। आप चाहो तो इसको उतार भी सकते हो और बुन भी सकते हो। तो हमने इसको हम पूरा ऐसे उतार लेते हैं इधर से, और हमें दोनों साइड से उल्टा बनाना है क्योंकि ये उल्टी साइड से अच्छा ज़्यादा लगता है, क्योंकि दोनों साइड गांठ आएँगी तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो देखो आप चाहो तो इसको एक डब्बी उल्टी और एक सीधी भी बना सकते हो। तो हम ये हमारी पहली सिलाई है, हम इसको उतार लेते हैं। तो देखो हमारी ये पहली सिलाई उतर गई है और हम दूसरे कलर की ऊन लगाते हैं, यहाँ से उल्टे साइड से लगाते हैं क्योंकि हमारा सीधे साइड अच्छे से सफाई आए। तो ये हम ऐसे येलो कलर की ऊन लगा रहे हैं। हमने चार फंदे देखो येलो के बना लिए हैं। अब हम ये चार फंदे हम ब्लैक के बनाएँगे। ये हमारी उल्टी साइड है ऐसे। तो देखो हम चार येलो और चार ब्लैक के हम ऐसे दो तीन चार, हम इसको हमारे बीस फंदे हैं, हमारी पांच डब्बी डलेंगी टोटल चार चार फंदों की। तो हम ऐसे पूरी सिलाई को उतार लेते हैं। तो देखो हमारी ये उल्टी सिलाई उतर गई। तो हम अब सीधी सिलाई बनाएँगे। तो हम सीधी सिलाई भी ऐसे ही गांठ वाले फंदे बनाएँगे। ये हमारे येलो है चार फंदे, तो हमें इनके हमने येलो ही बना दिया। तो देखो ये धागा हम ऐसे लेंगे क्योंकि हमारी अब ये सीधी सिलाई है। पीछे के साइड से धागा ऐसे आगे करना है, तो ऐसे ये हमारे चार फंदे हमने ब्लैक के बुन लिए हैं। तो धागा हमें पीछे की साइड छोड़ना है। तो देखो हमारे ये अभी हमारा ब्लैक वाला धागा हमें पीछे की साइड कर देना है और ये हमारा येलो वाला हमने आगे की साइड कर लिया है। तो ये हमारा धागा आएगा फालतू वाला ही हमारे पीछे की साइड आएगा, उल्टे साइड। तो देखो हमने फिर ये येलो पीछे करा और ब्लैक वाला आगे किया। ऐसे येलो पे येलो और ब्लैक पे हम ब्लैक बनाएँगे। तो हम ये आप चाहो तीन तीन भी बना सकते हो, चार चार भी बना सकते हो। तो हमने चार फंदे लिए हैं तो हम चार चार ही बनाएँगे, तभी हमारी चौकोर डब्बी बन के तैयार होगी। तो हम ये चार ब्लैक की और चार येलो की जैसे हमने बनाया है, हम पहले ये बना लेते हैं चार सिलाई, फिर हम आपको दिखाएँगे। तो देखो हमारी ये एक डब्बी बनके तैयार हो गई हमारी चार चार सिलाइयों की। एक, दो, तीन, चार। तो ये हमारी चार सिलाइयाँ हो गई हैं। तो अब हमारी ये उल्टी सिलाई है। तो देखो अब हमें कैसे करना है, इसको धागा बदलना है। ये हमारा येलो था, हमने इस पर ब्लैक कर दिया है। देखो चार फंदे हमारे येलो के थे तो हमने चार को ब्लैक बना दिए। तो अब हमारे ये चार ब्लैक के हैं। तो ये हमारे देखो एक, दो, तीन और एक चार, और हमारे ये फिर येलो के एक, दो, तीन, चार। येलो पे ब्लैक और ब्लैक पे हमने येलो बुन दिया है। तो अब हम दूसरी बार इस डब्बी को ऐसे ही बनाएँगे, येलो पे येलो और ब्लैक पे ब्लैक। हमने डब्बी देखो यहाँ पे कर दी हमने, हमारी येलो थी, यहाँ पे हमारी ब्लैक हो गई है और यहाँ हमारी ब्लैक थी, यहाँ येलो हो गए। तो अब हमें ये चार चार सिलाई फिर ऐसे ही बनानी है, जैसे हमने ये नीचे बनाया है ये ब्लैक येलो, ऐसे ही अब हमें ये हमने धागा बदल दिया है। तो अब हमें ऐसे ही चार चार सिलाई बनानी है। टोटल सिलाई आठ सिलाई बनानी है और सीधे तरफ से चार सिलाई। तो हम बनाते हैं। तो देखो दोस्तों हमने इसको इतना बना लिया है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, हमारी पांचवी डब्बी डल रही है। तो हमें देखो फिर से बताते हैं हम कैसे बनाना है। हमारी येलो डब्बी है ये, देखो इस पर हम येलो बनाएंगे। ऐसे धागा पीछे किया, ये हमारा सीधा तरफ है।
ये हमारा ब्लैक कलर है, धागा आगे किया, ये हमने चार फंदे ब्लैक के बनाए, धागा पीछे किया, एक ब्लैक का और येलो का आगे, ये हमने चार फंदे ब्लैक के बना, येलो के बना ली। फिर येलो का पीछे करा, फिर हमने ये, हमें ये ऐसे ही हमारी तीसरी सिलाई है इस डब्बी में, हमें एक सिलाई और बनानी है। चार सिलाई बनाने के बाद में हम इसको ब्लैक से बंद कर देंगे। तो देखो दोस्तों, ये बहुत ही आसान है और बहुत ही सरल है। तो देखो, और देखने में काफ़ी सुंदर भी लगता है। तो ये हमने Mata rani का शॉल बनाया है। तो हम इसको, अब हमारा ये बनके कंप्लीट हो गया, एक सिलाई और रह गई है। तो ये हम उल्टी सिलाई को, ये हमारा येलो है, हमें इस पे येलो बनाया, धागा इसको ऐसे करा और ब्लैक को ऐसे। अब इधर से धागा पीछे ही रहने देना है क्योंकि ये उल्टे साइड है। तो हम आपको ये बताते हैं कैसे बंद करना है। अभी हमारा एक सिलाई और है, उसको बना के फिर आपको हम दिखाएँगे किसको कैसे बंद करना है। तो ये हमारी Mata rani की शॉल बहुत ही आसान और बहुत ही सरल बनके तैयार हो गई है। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को शेयर, लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों देखो, हमारी ये चौथी सिलाई है। हमें ऐसे ही बनाना है। हमारी जब चार सिलाई पूरी हो जाए तो हमें कलर चेंज कर लेते हैं। तो हमारी चौथी सिलाई है, हमने काले पे येलो और येलो पे ब्लैक, हमने चार सिलाई हो जाती हैं दोनों तरफ से। टोटल सिलाई आठ होने के बाद इस डब्बे को हमने देखो जैसे सारी चेंज कर रखी है। हमने यहाँ पे येलो थी, ब्लैक कर दिए, फिर चार होने के बाद में फिर ये चार सिलाई होने के बाद फिर ब्लैक कर दिए, फिर येलो कर दिए। तो हमें ये सारी डब्बियाँ ऐसे ही चेंज करी है। तो देखो दोस्तों, हमने ये उल्टी सिलाई पूरी ब्लैक कलर की बनाई है। और तो अब ये हमारी इधर से सीधी सिलाई है। तो हमने नीचे गांठ वाली बनाई थी, तो इसको हम अब बंद करते हैं। देखो ऐसे, ऐसे इसको हमने बुन के और इस फंदे को इसके ऊपर से निकाल देना है। तो हम इसको ऐसे पूरा ही बंद कर देते हैं। ऐसे हमने ये, हम इसको पूरा बंद कर देते हैं। तो देखो हमारा ये शॉल बन के तैयार हो गया। तो ये हमने चटाई वाला डिजाइन डाला इसमें, देखो। तो ये ऐसे भी तिरछा ऐसे भी आ रहा है और ऐसे भी। तो देखो ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान है। दोस्तों आप चाहो तो इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो ये अब हमें इसमें फुंदे बनाने हैं। देखो ऐसे धागा लपेटा हाथ में और इसको ऐसे काट के यहाँ से इसको यहाँ से हमें इसमें से हम ऐसे इसमें हम फुंदे लगाएंगे। तो देखो हम इसमें फुंदे लगाते हैं। तो दोस्तों देखो ये हमारा Mata rani का शॉल बनके तैयार हो गया है। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान, बहुत ही सरल है। तो दोस्तों आपको ये पसंद आए तो हमारी वीडियो को शेयर, लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय।